एक तरफ कॉंग्रेस में घमासान चल रहा है राहूल गांधी के स्तीफे का दूसरी तरफ अब सचिन पालेट और अशोग गहलोत को लेकर एक अलगी खबर सामने आ गई है नमस्कार में हुआ जादव और आप देख रहे हैं SPN 9 News बात कर लेते हैं वह आखिरकार क्या कुछ सामने आए है पालेट और साथी साथ गहलोत से जुड़ा हो दरसल तमाम तरह की बाते जो की CWC की बैठेक में हुई थी जहां राहुल गांदी का घुसा फूटा था कि कॉंग्रेस को करारी हार का सामना इस वज़ा से करना पड़ा है क्योंकि कॉंग्रेस के ही कुछ नेता अपने बेटों को जादा तवज्जो दे रहे थे और कॉंग्रेस के मुद्दों को जनता के सामने नहीं रख रहे थे राहुल गांदी की अब यही बात पूरे तरीके से सच साबित होती हुई नज़र आ रही है इसी बीच आपको मताना चाहेंगे कि आखरकार पालेट और साती साथ गहलोत से जुड़ा क्या कुछ राज सामने आये है राजिस्तान की 25 जिहां सभी 25 लोकसभा सीटों पर दोबारा हार का स्वाद चकने के बाद एक हफ्ते के बाद कॉंग्रेस के कारेकरताओं ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर जमीनी स्टर के कारेकरताओं को नजरंदास करने और वंश्वास की राजनीती करने का आरोप लगया इतना ही नहीं आपको बता दें कि कई पाची नीताओं ने राज्ये में नेत्रित्व परिवर्तन की बात कही है और तो और कॉंग्रेस के लीकल सेल के उपाद्यक्ष और जोत्पुर से युवा कॉंग्रेस के पूर्व जिलाद्यक्ष आनंद पुरोहित ने कहा कि कई ने कॉंग्रेस का साथ छोड़ दिया है इनमें ब्रामर राजपूत और साथी साथ जाट भी शामिल है उन्होंने ये तक कहा कि यहां तक की जैपुर से मुखे मंत्री की टीम को भी स्थानिये पार्टी कारेकरताओं पर वरोसा नहीं था जैपुर टीम के द्वारा जिला पार्टी की केंपेंड कारेकरम में शामिल नहीं होने के लिए कहा गया उन्होंने आरोब लगाया कि जैपुर की टीम ने कॉंग्रेस अद्यक्ष राहूल गांदी को धोका दिया और तो और पुरोईत ने ये तक कहा कि हम कॉंग्रेस योधा के रूप में जन्में हैं और मर कि शाशुक्त ने कहा कि साल 2014 लोगसवा चुनाव में पार्टी के खराब प्रदिर्शन के बाद पार्टी ने सच्चन पालट के नेतृत में स्थानिये निकाई यूग चुनावों और पिछले साल हुए विदानसवा चुनाव में भी वापसी की थी और सरकार गठन किया थ यही वज़ा है कि उन्होंने चुनाव में भाच्वा को वोड दिया आपको बता दें कि ये भी कहा गया कि पालेच की को मुख्यमंतरी बनाया जाना चाहिए था गहलोट को दिली में पार्टी की बड़ी बूमी का दी जानी चाहिए थी उन्होंने कहा कि अगर पालेच को पंशबात की राजनीती ने चुनाब में पार्टी को काफी ज़्यादा नुकसान पहुचाया उन्होंने कहा कि पार्टी में प्रितेक स्थर पर ज्यादा तर पार्टी निताओं के बेटों बेटियों और संबंदियों ने महतपूर्ण पद खतिया रखे थे ये भी कहा गया कि यो लोगों को नागवार गुजरा इसलिए अशुक गहलाओद के बेटे बैवब गहलाओद भी चुनाब में बुरी तरीके से हार गए अब को बताना चाहेंगे कि जहां इन दिनों राखुल गांदी के स्टीफे पर तमाम तरह की बाते आ रही हैं तो हमाई कुछ और चीज़े भी सामने आ रही है गुजराओं में पार्टी के निराश्चर जनक प्रदर्शन की बाद राहुल ने कॉंग्रेस कारे स्मीथी की बैचक में स्टीफे की पेशकश की लेकिन CWC के सदस्यों ने सर्व सम्मती से उनके स्टीफे को नामजूर कर दिया पार्टी की सीर शिकाई की बैचक में राहुल ने वरस्ट निता पर उनके बेचों को तरदी देने पर भी निशाना साध था पार्टी के वरस्ट ने तरित्वन पर निशाना साथते हुए सिंग ने कहा कि राज्य सरकार के एवल दिखावे में विश्वास करती है जबकि जमीन पर कुछ नहीं दिख रहा है अगर ऐसा नहीं है तो कैसे लोग पांच महीने में ही राज्य सरकार से इतने जादा नाराज हो गए सिंग ने गहलोट और पाइलोट की βीट मतभेद के बारे में शारक हिया उन्होंने कहा कि दोनों सारजनिक मंच पर एकसाथ आते हैं लेकिन दोनों में मतभेद हैं जहां पाइलेट और साथ इसा गहलोत की अस्तिय जो सामने आई है वो सामने आई है सिंग की दुवारा और उनकी अस्तिय यही है इसे बीच आपको बता दें कि सिंग ने कहा कि जो पार्टी कारे करता कठिन परिश्रम करते हैं उन्हें निश्यत ही इनाम दिया जाना चाहिए फिर अब देखते हैं आखिरकार कॉंग्रेस में नया फैसला क्या लिया जाना है एक मंच पर रहते हुए भी दोनों के मतभेद साफ देखे जा रही थे लेकिन इसे बीच खबर ये भी आ रही है कि भाई ये जो बेटों को ज़्यादा तवज्यों दी कॉंग्रेस निताओं ने इसी के कारेंट कॉंग्रेस को करार यहार का सामना करना पड़ा है कि रही दमाँ अपडेट्स के लिए आप जो देने हमारे चनल सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल आइकोन को दमाएं ताकि आप एक भी अपडेट मिस ना कर सकें